जै श्री हरी, इस्प्रीचल ग्यान चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है, आशा है सभी स्वस्थ होंगे spiritual ग्यान की आज की वीडियो में हम लेकर के आए हैं, बहुत समय से यदि कोई काम नहीं बन रहा है किसी का, तो उसे क्या उपाय करने चाहिए जिससे कि उसका काम बन जाए तो सबसे पहला उपाय है नहाते वक्त पानी में हल्दी डालें तो अगर आपका लग साथ नहीं दे रहा है तो आप रोजाना सुभा पानी में चुटकी भर हल्दी मिला करके स्नान कीजिए इससे श्री हरी और भिस्पती देव की किरपाप पर बनी रहेगी जिससे आपका भग्विद्य होगा अगर आप शाम को नहा रहे हैं तो पानी में चुटकी भर नमक मिला लें इससे सारी नकारात्मक्ता दूर हो जाएगी दूसरा उपाय है हनुमान जी की पूजा करें यदि आपके जीवन में लगातार धन संबंधी या अन्ने परिशानिया बनी हुई है तो पंचमुकी हनुमान जी की अराधना आपके लिए शुब रहेगी इसले हर मंगलवार को किसी मंदिर में जाकर पंचमुकी हनुमान जी के सामने दीपक जलाकर हनुमान चालेशा का पाट करें हनुमान जी की किरपासे शत्रूओं का नाश होता है और धन अभाव जैसी समस्याओं से भी मुक्ती मिल जाती है तीसरा तुलसी के पास दीपक जलाएं शास्त्रों में ऐसी मानेता है कि अगर कोई इंसान रोजाना तुलसी के पास दीपक जलाता है तो उसके जीवन से हर प्रकार की नकारात्मक शक्ती दूर हो जाती है अगर आपके घर में किसी भी हिस्से में आपको वास्तो दोश महशूस होता है तो उस जगा पर आपको सुभा शाम शंक बजाना चाहिए यदि घर में शंक ना हो तो आप जिस घंटी से पूजा करते हैं उस घंटी को भी बजा सकते हैं उससे निकलने वाली धोनी से वातावरण की नकारात्मकुर्जा नस्ट हो जाती है कैसी लगी जानकारी? कमेंट सेक्शन में बताएं इसी तरह की और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स फो वाचिंग